हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब मस्त होंगे। तो आज हम BSc 3rd semester botany Vanaspati vigyan यूनिट सेकंड का लास्ट टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं। यही अकेला एक टॉपिक बचा हुआ था, छोटा सा टॉपिक है। इसके बारे में भी आप लोग जनरली थोड़ा बहुत जानते ही हो, तो इसको आज हम पढ़ लेंगे। उसके बाद में अगले लेक्चर से आपका थर्ड यूनिट स्टार्ट हो जाएगा और हम कंटिन्यू जल्दी जल्दी आपका सिलेबस कंप्लीट कर देंगे। तो Molecular Taxonomy जो है इसके बारे में पढ़ना था, जो मोलिकुलर डाटा के आधार पे हम एविडेंसेस के तौर पे मान के क्लासिफिकेशन करते हैं वनस्पति विज्ञान में, उसी के बारे में पढ़ना है इस टॉपिक में। Molecular Taxonomy, इसमें जैसे कि डीएनए है, आरएनए है, प्रोटीन्स है, ये जो मोलिकुलर डाटा है इन्हीं के बेस पे हम क्लासीफाई करते हैं। इनका कंटेंट देखते हैं, अलग-अलग होता है सब में, इसी के आधार पे बांटा जाता है क्लासों में। Molecular phylogenetic is the branch of phylogeny that analyser genetic hereditary molecular differences. Hereditary molecular differences means RNA और डीएनए मोलिकुलर डिफरेंसेस। हेरिडिटरी मतलब जो वंशानुगत हो, पीढ़ी दर पीढ़ी हो। Predominantly in DNA sequences to gain information on an organism's evolutionary relationship. मतलब आणविक फाइलोजेनेटिक्स जो है फाइलोजेनी की एक शाखा है जो कि किसी जीव के विकासवादी संबंधों के बारे में जानकारी हासिल करने के लिए मुख्य रूप से डीएनए अनुक्रमों में आनुवंशिक वंशानुगत आणविक अंतर का विश्लेषण करता है। ठीक है, तो इसमें हम आनुवंशिक अनुक्रम जो होते हैं उसके जो वंशानुगत होता है डीएनए हमारा जेनेटिक मटेरियल आनुवंशिक पदार्थ, उसके आधार पे हम अंतर करते हैं। ठीक है, इन विश्लेषणों से उन प्रक्रियाओं की निर्धारित करना संभव है जिनके द्वारा प्रजातियों के बीच विविधता हासिल की गई है। तो अलग-अलग प्रजातियों में विविधता क्यों होती है आपको पता है। जब डीएनए के सीक्वेंस में, ये डीएनए है आपका, जब डीएनए के सीक्वेंस में डिफरेंस होगा तो बनने वाला मटेरियल जो होगा प्लांट में वो भी डिफरेंट होगा, तो उससे स्पीसीज भी डिफरेंट बनेंगी ना। उनका जो आकार होगा प्लांटों का, उसमें जो पुष्प की आकृति होगी और जो उनके द्वारा प्रोड्यूस किए जाने वाले केमिकल्स होंगे, तो ये सब इसी के आधार पे अलग हो जाएंगे। जनरली हम अभी तक क्या करते थे, मार्फोलॉजी के आधार पे बांटते थे। अब ये बहुत अच्छा सटीक चीज़ पकड़ लिया गया है जब से फाइलोजेनी आई है, मोलिकुलर डाटा देखने लगे, क्योंकि मोलिकुलर डाटा आप देख लोगे उससे पहले ही आपको पता चल जाएगा कि ये प्लांट में आगे चलकर क्या बनेगा। जैसे उसमें सीक्वेंसेस होंगे उसी तरह की उसकी, उसकी मार्फोलॉजी और फिजियोलॉजी होगी। तो मोलिकुलर डाटा के बेस पर हम क्लासीफाई करते हैं। एक आणविक फाइलोजेनेटिक विश्लेष, विश्लेष का परिणाम एक फाइलोजेनेटिक पेड़ में व्यक्त किया गया है। मतलब फाइलोजेनेटिक ट्री आप नाम सुने होंगे। आणविक फाइलोजेनेटिक्स आणविक प्रणाली विज्ञान का एक पहलू है।
एक व्यापक शब्द जिसमें वर्गीकरण और विज्ञान में आणविक डेटा का उपयोग भी शामिल होता है। ठीक है, तो वर्गीकरण इसी के आधार पर हम करते हैं। Molecular phylogenetics and molecular evolution created molecule molecular evolution is the process of selective changes, मतलब mutation at a molecular level, जैसे कि जीन्स प्रोटीन के लेवल पे चेंज, और जब जीन चेंज होगा आपका तो प्रोटीन भी हंड्रेड परसेंट चेंज ही हो जाएगा। Throughout various branches in the tree of life, मतलब एवोल्यूशन क्या हुआ है इसके आधार पे ये भी आप बता सकते हो कि इतनी सारी फैमिली जो बनी है कैसे बनी। कभी तो किसी एक ही ऑर्गेनिज्म से सभी इवॉल्व हुए हैं ना, उसी से तो अलग अलग डिफरेंसेस आए हैं, अलग अलग क्राइटेरिया बने हुए हैं। तो इसमें हम एवोल्यूशन के दृष्टि से भी बात कर सकते हैं, क्योंकि धीरे धीरे जब म्यूटेशन के थ्रू किसी जीन में एक्सचेंज आ जाता है, और कभी कभी ऐसा होता है कि इतना ज़्यादा चेंज आ जाता है कि उसके चेंज होने से एक नई स्पीसीज ही डेवलप हो जाती है। मान लो किसी प्लांट का बीज था, अब उस बीज को जब आप उगाओगे तो वही प्लांट बनता है जिस प्लांट से वो बीज आया होगा, लेकिन उसके डीएनए के सीक्वेंसेस में मान लो किसी बात के कारण उसमें म्यूटेशन हो गया, उत्परिवर्तन, तो उसका सिस्टम बदल जाएगा, उसकी जो है फिनोटाइप भी बदल जाएगी। क्योंकि जब जीन बदलेगा, म्यूटेशन होगा, जीनोटाइप बदलेगा, तो हंड्रेड परसेंट उसका फिनोटाइप भी बदल जाएगा। जीनोटाइप मतलब जीन में परिवर्तन होना, म्यूटेशन, और फिनोटाइप मतलब उसकी जो आकृति है बदलना। तो जब जीन बदलेगा तो बनने वाले मटेरियल बदलेंगे तो उसके फिनोटाइप अपने आप बदल जाएगा, आकृति। तो इससे अलग अलग प्रकार की फैमिलीज बन गई हैं। Molecular phylogenetics makes inference of the evolutionary relations that that rise due to molecular evolution and remits the contraction of a phylogenetic tree, contraction of a phylogenetic tree. Every living organism contains deoxyribonucleic acid मतलब डीएनए और ribonucleic acid and proteins. In general, closely related organisms have a high degree of similarity in the molecular structure of the substances. मतलब ज़्यादातर जो ज़्यादा क्लोजली रिलेटेड हैं, ज़्यादा संबंधित जीव हैं, उनका जो डीएनए होता है, आरएनए होता है, उनके अंदर की जो प्रोटीन होती है वो ज़्यादातर सिमिलर होती है। वही तो लिखा, in general closely related organisms have a high degree of similarity In the molecular structure of these substances, मतलब डीएनए, आरएनए, डीएनए हो गया आपका एंड आरएनए और प्रोटीन, ठीक है। इसमें ज़्यादातर आपको सिमिलरिटी मिलेंगी जो एक जैसे ज़्यादा संबंधित, ज़्यादा निकट ऑर्गेनिजम्स होंगे। तो ये बेसिक आइडिया था, शॉर्ट नोट ही मोलिकुलर डाटा जो होता है आपका, मोलिकुलर डेटा, इस पे आपको शॉर्ट नोट आएगा, ठीक, शॉर्ट नोट्स पूछा जाता है, ठीक है, या आप इस तरह से आ जाएगा कमेंट लिखने को, मोलिकुलर डाटा पे कमेंट लिखने को आपसे पूछा जा सकता है। तो ये वही मान के चलिए आप तीन से चार नंबर में पूछा जाता है, आप एक दो, दो पेज लिख दोगे आपका नंबर मिल जाएगा। इसके अलावा हम अब ये यूनिट जो सेकंड थी हमारी, यूनिट टू यहीं पे ख़त्म हो गई। इसका नोट्स जितना भी है पीडीएफ नोट हैंड रिटन ये जो है और बुक का मैं सेंड कर दूंगा टेलीग्राम पे और व्हाट्सअप ग्रुप जो है हमारा उस पर सेंड कर दूंगा। जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं चैनल को ज़रूर कर लीजिएगा, आपको ये नोट्स मिल जाएंगे। कल से आपकी यूनिट थर्ड जो है, यूनिट थर्ड जिसमें एंजियोस्पर्मिक फैमिली फर्स्ट, कौन है आपका, एंजियोस्पर्मिक फैमिली फर्स्ट करके आपकी यूनिट है थर्ड वाली, इसको हम कल से स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। इसमें हमको मेनली फैमिली पढ़ना है, हर फैमिली एक क्लास में हो जाएगी, एक क्लास में एक फैमिली ही हो पाएगी, क्योंकि प्रत्येक फैमिली, हर एक फैमिली का हमको पहले हैबिट देखना होगा, कहाँ वो पाए जाते हैं, किस प्रकार के होते हैं, उनमें इन्फ्लोरेसेंस कितना कैसा होता है, उसके फ्लोरल स्ट्रक्चर कैसे होते हैं, फ्लोरल डायग्राम समझेंगे, फ्लावर के अलग-अलग पार्ट के डायग्राम समझेंगे, किस फैमिली में किस टाइप के हैं, तभी तो आप पहचान पाओगे किसी फैमिली को। ये सारा एग्जाम में पूछा भी जाता है मटेरियल। इस तरह से फ्लोरल फार्मूला सबका याद करना पड़ेगा आपको, ठीक है। इससे पहले पढ़े भी होंगे फ्लोरल फार्मूला जो पुष्प सूत्र होता है, ये भी पढ़ना रहेगा। फिर इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस, मतलब प्रत्येक यूनिट में आपको मतलब भर का कंटेंट पढ़ना पड़ेगा। और हर एक यूनिट में, ये जो तीसरी चौथी यूनिट है इसमें फैमिलीज हैं, तो हर एक फैमिली में एक लेक्चर लगेगा, तो लेक्चर की संख्या इसमें मतलब भर की लगेगी, लेकिन टाइम ज़्यादा नहीं लगेगा, ये समझ लीजिए आप, क्योंकि हम हर यूनिट को कोशिश करेंगे तीन से चार दिन में ख़त्म करने की, मैक्सिमम पाँच से छः या एक हफ्ता लग जाएगा एक यूनिट में, और जल्द ही ख़त्म कर देंगे ताकि आप लोगों के एग्जाम से पहले सिलेबस भी कंप्लीट हो जाए और हम क्वेश्चन प्रैक्टिस भी अच्छे से कर पाएँ। तो आज बस इतना ही, कल मिलेंगे हम थर्ड यूनिट के पहले लेक्चर के साथ। तब तक के लिए okay bye, all the very best, thanks for watching, जय हिंद, जय भारत।